बजट पर हमारा विशेष शो वित्त मंत्री को बताइए रायपुर से हमारे सहयोगी नीरेश त्रिपाठी के साथ।
केंद्र की मोदी सरकार तीसरे कार्यकाल में है और इसका तीसरे कार्यकाल का पहला बजट आने वाला है। बजट से लोगों को उम्मीद क्या है, जनता को उम्मीद क्या है और जनता में खासकर वो वर्ग जो बजट से सीधे सीधे प्रभावित होता है, उनकी अपनी क्या उम्मीदें हैं, क्या ज़रूरतें हैं, यही जानने की कोशिश हम कर रहे हैं। Chhattisgarh की अलग अलग वर्ग के लोग हैं हमारे साथ, महिलाएं भी हैं, युवा भी हैं, मेल वर्ग भी हैं, फीमेल वर्ग में भी एज और पूरा कॉम्बिनेशन हमने बनाकर रखा है, स्टूडेंट्स भी हैं, तो सबकी अपनी अपनी क्या उम्मीदें हैं, सबसे बातचीत करते हैं, शुरुआत करते हैं। मैम क्या नाम है आपका?
डॉक्टर शमा।
बजट आ रहा है, तीसरा कार्यकाल का ये बजट है, पहला बजट है तीसरे कार्यकाल का मोदी थ्री का। क्या उम्मीद है, क्या होना चाहिए बजट में ऐसी चीज़ जो आप लोगों को प्रभावित करे, आप लोगों के उम्मीदों पर खरा उतरे, ऐसा क्या है?
एक आम इंसान की तरह से देखा जाए तो हर बार बजट जब भी आता है मिडिल क्लास हमेशा पिसता रहा है, उसके हिसाब से कोई बजट नहीं बनता है। जो लोअर क्लास है उसके लिए हमेशा फ्री में कुछ ना कुछ चीज़ें उपलब्ध हो जाती हैं, जो हायर क्लास है उसके टैक्सेस माफ़ हो जाते हैं। और पिसता कौन है? मिडिल क्लास पिसता है, टैक्स भी वही देता है, मैक्सिमम टैक्स पे ही जो है मिडिल क्लास है। उसकी थाली अगर आज देखी जाए तो रसोई में उसकी थाली संकुचित हो गई है, कम हो गई है, महंगाई बहुत बढ़ रही है। तो मेरा एक निवेदन है आज मोदी सरकार से कि आप ग्रोथ ज़रूर करें, जिस हिसाब से भारत आगे बढ़ रहा है उसके लिए हमारी थाली भी उतनी ही भरी पूरी होनी चाहिए और उसके हिसाब से जो पेमेंट है उसमें भी इनकम बढ़ाए। और दूसरी चीज़ है कि सामान को सस्ता करे। जो महंगाई बढ़ रही है, जब इतना प्रोडक्शन हो रहा है तो महंगाई क्यों बढ़ रही है, इसको देख करके ब्लैक मार्केटिंग को रोके और आगे इन सब चीज़ों पर ध्यान दे और बजट को इतना सुयोग्य बनाए कि हर की थाली जो रहे एकदम भरी पूरी रहे और उससे स्वास्थ्य आगे बढ़े, जिससे कि स्वास्थ्य प्रक्रिया, अगर व्यक्ति स्वस्थ रहेगा तो उसका चिंतन बहुत अच्छा रहेगा और उससे देश आगे ग्रो करेगा।
बिल्कुल, खासकर मिडिल क्लास जो है उस पर खास फोकस रहे, जो भी योजना आए इनके भी हित की बात हो, ये मैम का कहना है।
धन्यवाद।
मैम आपका क्या नाम है?
डॉक्टर सुनीता चंद्राकर।
मैम क्या लगता है, क्या उम्मीद है इस बार के बजट से आप लोग को?
जी, जैसे सर आउट ऑफ इनकम जो हुआ है मोदी जी के तीसरे कार्यकाल में, तो इन्होंने एक विकास की धारा चलाई है विकसित भारत, तो उसमें महिलाओं बेरोजगारों का सभी को ध्यान में रख के, ग्रामीण क्षेत्रों को ध्यान में रख के जो कार्य किया है, तो बेरोजगारी हमारी उसी तरीके से जाएगी। जो इंफ्रास्ट्रक्चर और मैन्युफैक्चरिंग हब है, जो विदेशों में हमारे बच्चे जाते हैं, वो हमारे देश में होनी चाहिए। जो अर्निंग जो हुई है ढाई लाख करोड़ की, उसको मैन्युफैक्चरिंग या इंफ्रास्ट्रक्चर में हमको यूज़ करना चाहिए, ताकि उसका वर्ग, मिडिल वर्ग को उसका लाभ सीधे सीधे मिल सके। और जो ग्रामीण क्षेत्रों में जो महिलाओं के लिए या ग्रामीण क्षेत्रों के लिए उन्हें जो छः हज़ार जो निश्चित किया था, उसमें तो इन्होंने बढ़ाया ही है, पर बेरोजगारी जो दूर करने की सबसे बड़ी समस्या है उसका, उसके लिए तो मैन्युफैक्चरिंग हब ज़्यादा बेहतर रहेगा मेरे हिसाब से। और इस जो विकसित भारत की दृष्टिकोण से हम देखते हैं कि जब भी बजट पास हुआ है तो अंतरिम बजट जो भी रहा है उसको देखते हुए चुनावी।
जो परिणाम है उसमें केवल वादों को निभाया जाए, ऐसे नहीं होना चाहिए। केवल हर समय वादा किया जाता है लेकिन उससे मुखर जाते हैं कोई भी पॉलिटिक्स पार्टी, तो ये इस बार ऐसा नहीं होना चाहिए। सारे वादों में ये सरकार खरी उतरे, ऐसी हम लोगों की योजना।
बिल्कुल, जो वादे चुनाव के समय आपने किए थे वो उन वादों पर भी फोकस रखिए और साथ में फोकस इस बात पर भी रखिए कि यहाँ के जो बच्चे बाहर चले जाते हैं उनको यहीं पर रोजगार मिले। मैम आपका क्या नाम है?
डॉक्टर दुर्गावती मिश्रा।
मैम क्या है आपकी उम्मीद, क्या है मोदी सरकार के तीसरे कार्यकाल में पहले बजट?
मेरी उम्मीद सिर्फ मोदी सरकार से यही है कि वह बजट बनाए तो बजट बनाते समय मिडिल क्लास को ध्यान में रखे, क्योंकि आ, जो भी बजट अभी तक आया है वो बजट सिर्फ अपर क्लास या लोअर क्लास के लिए रहा है और जो भारत है, भारत में सबसे ज़्यादा मेजॉरिटी मिडिल क्लास की है।
हम्म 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 हम्म
तो मोदी सरकार को सबसे पहले मिडिल क्लास को ध्यान में रखकर ही काम करना चाहिए, क्योंकि जब हमारा खान पान प्रभावित हो गया तो स्वाभाविक है कि हमारा स्वास्थ्य प्रभावित होगा, स्वास्थ्य प्रभावित हुआ इसका मतलब है कि देश प्रभावित हुआ।
हम्म। मिडिल क्लास को ध्यान में रखने की बात एक मैम और कह रही थी, करना क्या चाहिए उनको, मतलब एक सुझाव के तौर पर अगर हमारे माध्यम से चले जाए कि ये करने से मिडिल क्लास के लिए ठीक होगा, ऐसा कोई सुझाव?
जी। आ, सर मैं यही कहना चाहूँगी कि मूलभूत आवश्यकताएं जो होती है, भोजन, कपड़ा और मकान, सबसे पहले उस पर ध्यान दे और उसके साथ साथ शिक्षा पर ध्यान दे।
हम्म हम्म हम्म
यदि हमारा बजट स्वास्थ्य और शिक्षा पर ज़्यादा रहेगा तो हमारा देश बहुत अच्छे से विकास करेगा। जो मोदी सरकार की विकसित भारत योजना चल रही है, यदि उसे यथार्थ रूप में साकार करना चाहते हैं आप, तो सबसे पहले मूलभूत आवश्यकताओं पर ज़्यादा बजट देना चाहिए।
हम्म हम्म। मूलभूत आवश्यकताओं पर फोकस रहें। युवा भी हैं कुछ हमारे साथ, स्टूडेंट हैं आप लोग, आइए, क्या आप पढ़ाई कर रहे हैं?
बीएड।
बीएड कर रहे हो, क्या आपको क्या उम्मीद है, आप लोगों को क्या उम्मीद है?
सर हमको बजट या बजट के लिए मिडिल क्लास वालों के लिए ज़्यादा वो है।
हम्म
आ, सरकार से विनती है कि जो लोअर है जो लोअर मिडिल वाले हैं हाँ उन लोगों के लिए अच्छा से बजट बनाएँ।
लोअर क्लास, हाँ लोअर मिडिल क्लास।
किसान लोगों के लिए ज़्यादा ज़रूरी है बजट।
हम्म
तो सरकार से निवेदन है कि हमारे किसान भाइयों के लिए भी बजट तैयार करें।
करे क्या, मतलब करे क्या, ठीक है ये चीज़ें उनके लिए करना चाहिए तो हम बता दें, कुछ सुझाव कि ये करने की ज़रूरत है या इस इस मतलब ये काम करने से अच्छा होगा, ऐसा कोई सुझाव?
सर मेरा मानना है कि अभी उन लोगों की अभी उपज हो रही है तो सिंचाई विभाग द्वारा भी उन लोगों को पानी थोड़ी उनकी कहाँ कम मिलती है उनमें उनको सहायता मिले और उनकी जो हाँ एग्रीकल्चर में प्रोटेक्शन उन लोगों को मिले अच्छी तरह से।
हम्म कम मिलते हैं। हम्म हम्म क्या है उम्मीद, क्या लग रही है? और इस बार मैं ये चाह रहा हूँ कि ठीक है मिडिल क्लास की बात हो रही है या अपर क्लास किसी भी के लिए वो ठीक है, लेकिन सुझाव क्या जाए, क्या करने की ज़रूरत है?
मुझे लगता है कि भारत में पर्यटन की भी असीम संभावनाएँ हैं, चूँकि हम छत्तीसगढ़ से हैं तो छत्तीसगढ़ में अगर हम देखें तो रामवन पथ गमन है, यहाँ चित्रकूट की तुलना नियाग्रा से की जाती है।
हम्म हम्म
तो राज्य सरकार के साथ अगर केंद्र सरकार, जैसे अभी अयोध्या में इनकी योजना चली, अगर न केवल Chhattisgarh अपितु भारत के सभी राज्य मुझे लगता है कि पर्यटन क्षेत्र जो हमारे हैं वहाँ पे बे, बेसिक फैसिलिटीज़ नहीं है, स्पेशली महिलाओं के लिए, तो उस ओर सरकार को ध्यान देना चाहिए मुझे।
हम्म हम्म। हम्म। पर्यटन पर भी बजट में फोकस हो और खासकर उन स्थानों पर महिलाओं के लिए और जो बेसिक नीड्स होती हैं उनको पूरा करने के लिए बात हो।
बिल्कुल। उनके लिए, जी जी।
आप लोग भी आ जाएं। क्या क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम हेमंत चावड़ा है।
क्या कर रहे हैं आप?
मैं बीएससी नर्सिंग कर रहा हूँ अभी।
अच्छा, पढ़ाई कर रहे हैं।
हाँ।
क्या उम्मीद है? आइए आगे आ जाइए आप लोग, आइए आगे। क्या उम्मीद है आप लोग की बजट से?
देखिए, मोदी सरकार ने तो जो भी पहले बजट निकाली है सब आ, हमारे जो लेवल है उससे ऊपर ही रहा है, क्योंकि हम मिडिल क्लास फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो हमारे हिसाब से तो महंगाई बढ़ी है।
हाँ। हम्म। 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 हम्म।
मोदी जी ने बहुत सारी डेवलपमेंट की है हमारे इंडिया में, लेकिन उसका अफेक्ट हम मिडिल मिडिल क्लास लोगों को पड़ रहा है।
हम्म। हम्म।
महंगाई बढ़ती जा रही है।
हम्म।
जैसे कि मैं अपने पर्सनल बताना चाहूँगा, मैं एक बिज़नेस फैमिली से बिलोंग करता हूँ।
हम्म। हम्म।
बिज़नेस ज़्यादा बड़ा नहीं है हमारा, हम छोटा बिज़नेस करते हैं।
हम्म।
जैसे अब मोदी जी अपना बजट प्लान करते हैं, उसमें सारी जो ट्रेड मार्केट होती है उसमें महंगाई बढ़ जाती है, तो वो सीधे सीधे हमारे बिज़नेस को अफेक्ट करती है।
हम्म। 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 हम्म।
तो सबसे जो ज़्यादा इफ़ेक्ट होगा वो हमारा धंधा पानी है, और वो हमारा धंधा पानी है, हमारा रोजी रोटी का जो है वो साधन है।
हम्म। और युवा के नाते आपको क्या उम्मीद है? अभी पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ के कुछ कितने साल के बचा हुआ है कोर्स, कितने साल में कंप्लीट होना है आपका?
जी, मेरा दो साल बचा हुआ है।
ठीक है, तो उसके बाद की कुछ उम्मीद है आप लोग की कि उसके बाद आप लोग को रोजगार तुरंत मिल जाए, इसके लिए कुछ प्लानिंग हो बजट में?
जैसे कि अभी तो सारे जो हेल्थ फैसिलिटीज़ है प्राइवेट में बढ़ते जा रही है, तो जो इंसान है जो अपर क्लास है वो तो प्राइवेट हॉस्पिटल चले जाते हैं, लेकिन मिडिल क्लास और लोअर क्लास उनको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ज़्यादा फैसिलिटी नहीं मिल पाती।
हम्म। हम्म।
अभी तो एक फैसिलिटी अच्छी है जो आयुष्मान भारत है, उसमें पाँच लाख रुपए जो मिल रही है, तो वो हाँ, तो अच्छी हॉस्पिटल में आयुष्मान भारत का उपयोग नहीं हो पाता है जो हाँ, उस पर भी ध्यान दें।
उसको और बढ़ाने की ज़रूरत है, उस पर भी ध्यान दें कि लाभ जो है वो सबको मिले। आप क्या नाम लिखते हैं?
हाँ, सौरभ निर्मलकर।
सौरभ जी, आपकी क्या उम्मीद है नई जो सरकार मोदी थ्री है वो पहला बजट में क्या लेकर आए जिससे आप सबको लाभ मिले?
हम्म। सर, हम युवा वर्ग से आते हैं तो हमारे लिए सबसे प्रायोरिटी रहेगी रोजगार।
हम्म।
रोजगार और देश के भी सबसे बड़ी समस्या पेपर लीक। तो ये दो मुद्दे पर सरकार को नियम बनाना चाहिए।
हम्म।
क्योंकि भाजपा गवर्नमेंट एक पूंजी पूंजीवादी विचारधारा पे चलती है, जो कहती है कि डिसइन्वेस्ट पॉलिसी भी चलती है कि हम सरकारी नौकरी प्रदान नहीं करते, रोजगार प्रदान करते। वो बोलती है युवाओं को आप स्टार्टअप करिए, एंटरप्रेन्योरशिप करिए। लेकिन सबसे बड़ी समस्या ये है कि हम जिस बैकग्राउंड से आते हैं, हम सभी शैक्षिक अध्ययन किए हैं, तो हमको आप रैंडमली बोलोगे स्टार्टअप करिए, एंटरप्रेन्योरशिप करिए, तो हमारे लिए एक समस्या है।
हम्म।
तो उनको स्किल इंडिया प्रोग्राम पे ज़्यादा फोकस करना चाहिए, स्किल पे। हम आज विकसित भारत का लक्ष्य रखे हैं। विकसित भारत, हम चाइना को देखते हैं, सन 2000 में चाइना विकासशील विकसित राष्ट्र बन गया, तो उसका कारण क्या था कि चाइना ने सबसे लार्ज स्केल पे स्किल प्रोग्राम चलाए थे।
हम्म।
चाइना ने पूरे चाइना में एक वो एक पॉलिसी लेकर आई थी पूरे विकसित करने की, तो वो पॉलिसी इंडिया को लेके आनी चाहिए। और जितने युवाओं को शिक्षा के साथ साथ स्टार्टअप, इंटरप्रेन्योरशिप, रोबोटिक्स, और मैं मुझे लगता है कि शिक्षा के क्षेत्र में सबसे बड़ी समस्या रिसर्च में बजट का अलॉटेशन कम है। रिसर्च में हम देखते हैं कि point zero three, point zero seven ही बजट अलॉट होता है, तो उसको ग्रोथ करना चाहिए, बच्चों की स्किल प्रोग्राम में डेवलपमेंट लाना चाहिए।
हम्म।
और मेनली बहुत सारे जैसे रोजगार के नए अवसर, अगर आप सरकारी क्षेत्र में नहीं दे रहे हो तो आप प्राइवेट सेक्टर में भी बच्चों को ट्रेनिंग देनी चाहिए, खासकर जो मिडिल क्लास के बच्चे हैं जो ग्रामीण स्तर से आते हैं, जिनको इतनी नॉलेज नहीं रहती है, जो इतने वो कम्पीट नहीं कर पाते अपर क्लास के लड़कों से, उनको वातावरण पैदा करना चाहिए। मैं यही कहना चाहता हूँ सर कि जैसे कि हमको बोलते हैं कि आप स्टार्टअप करो, लेकिन अगर आप बोलो आनंद अंबानी को बोलो आप यूपीएससी की तैयारी करो तो वो पॉसिबल नहीं है। वो बिजनेस क्लास से आते हैं तो बिजनेस कर सकते हैं, लेकिन हम कैसे करें? तो हमको ये करने के लिए आपको एटमॉस्फेयर देना पड़ेगा, तब हम सीखेंगे, तब हम करेंगे।
तेज जी, आपको क्या लग रहा है, क्या उम्मीद है सरकार से और क्या करने की जरूरत है?
वर्तमान सरकार के जो देखा जाए तो युवा वर्ग की कहीं ना कहीं अनदेखी हो ज, हो रही है। जैसे कि पहले कार्यकाल में हमने देखा था कि मोदी सरकार ने skill India, youth up mission, बहुत सारे programme, multi level programmes launch किए थे, लेकिन उस प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन ना होने के कारण वो ध्वस्त हो गए।
हम्म। हम्म। हम्म।
दूसरी कार्यकाल में इसकी अनदेखी की गई और जो तीसरा कार्यकाल है, मैं चाहता हूँ कि इस कार्यकाल में वर, इस इस कार्यकाल में मोदी जी इस सभी चीज़ों को देखें कि युवा वर्ग का उत्थान किया जाए। हम देखते हैं कि भारत विश्व गुरु था और अभी देख रहे हैं कि यूथ पॉपुलेशन सबसे ज़्यादा है यहाँ पे, तो यूथ की अनदेखी ना करें। अभी हम देख रहे हैं कि एक छोटे से रोजगार के लिए टेन टाइम्स से ज़्यादा वहाँ पे एप्लीकेशन आ रहे, तो कहीं ना कहीं इस चीज़ों को हमको वहाँ पे कट आउट करना पड़ेगा कि इतनी सुविधाएं हम विकसित कर सके कि यहाँ का जो युवा वर्ग है वो बाहर जाने का ना सोच के यहीं पे करे, और जो मिडिल क्लास है, जो लोअर मिडिल क्लास है, वहाँ पे भी लोगों को, युवाओं को रोजगार का मौका सुनिश्चित हो सके।
रोजगार के अवसर पर फोकस करना चाहिए। आपका क्या नाम है?
गोल्डी सिंह राजपूत।
गोल्डी जी, आप भी युवा वर्ग से हैं, आपको क्या लग रहा है जो ये बातें बोल चुके हैं उसके अतिरिक्त अगर कोई चीज़ हो जो आपको?
यस सर, मैं यही चाहता हूँ कि पेट्रोल और जो डीजल है जीएसटी के दायरे में आए ताकि महंगाई ज़्यादा से ज़्यादा कम हो सके।
जी बिल्कुल। हम्म।
दूसरा चीज़ मैं ये बोलना चाहूँगा सर, जो equality uniform civil code article 44 की मैं बात कर रहा हूँ, तो आर्टिकल 44 में ये बोला गया था इक्वालिटी आएगी। तो गवर्नमेंट जॉब की मैं बात कर रहा हूँ या प्राइवेट जॉब की बात कर रहा हूँ, तो यहाँ पे सेवन पे लागू हो गया, पर प्राइवेट के लिए कोई नहीं है सर स्कीम। जबकि प्राइवेट आप देखोगे तो सेवेंटी परसेंट, एट्टी परसेंट या नाइन्टी फाइव परसेंट मैं बोलूँगा प्राइवेट काम कर रहे हैं, है ना।
सेक्टर में काम हो रहा है, हाँ।
पर वहाँ पे अगर सैलरी बोलेंगे तो काफ़ी कम है। वहीं पे अगर अपन गवर्नमेंट सेक्टर की बात करें, प्यून की भी सैलरी एटलीस्ट पच्चीस तीस हज़ार पचास हज़ार के आसपास हो सकती है, प्लस पेंशन अलग है।
हम्म।
तो वहाँ पे सेवन पे से अब एट पे आने वाला है और प्राइवेट का कोई वो है। तो सर ये शोषण को भी देखना पड़ेगा। तो यूनिफॉर्म सिविल कोड लाना बहुत ज़रूरी है सर।
बिल्कुल, ये एक पॉलिसी मैटर हो गया, लेकिन बजट में क्या चीज़ खास होना चाहिए इस पर भी फोकस है, क्योंकि आने वाला है बजट, तो बजट पे ही बात करते हैं। क्या आपका क्या नाम है?
अ, मेरा नाम अमरजीत है।
हाँ।
अ, मैं ये चाहता हूँ एजुकेशन पॉलिसी जो हमारी है उनको और अच्छे से अ, विकसित किया जाए ताकि अभी जो सबसे ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम मुझे लग रही है वो है अनएम्प्लॉयमेंट की।
हम्म।
बहुत हमारे यहाँ रिसोर्सेज की कमी बिल्कुल नहीं है, बहुत सारे यूथ है और 2040 में तो I think more than 40% जो हमारे यहाँ पॉपुलेशन रहेगी वो यूथ ही रहेगी।
हम्म।
तो मुझे लग रहा है उनके लिए और हमारे गवर्नमेंट को कुछ करना चाहिए, लाइक और स्किल डेवलपमेंट के प्रोग्राम्स रन करें ताकि अनएम्प्लॉयमेंट ना रहे और वो अपना ये चीज़ गवर्नमेंट को भी ऐसे हेल्प करेगी, उनकी जीडीपी को ग्रो करने में हेल्प करेगी और सारी इनकम्स भी होगी उनकी अच्छी हमारी।
बिल्कुल, युवाओं के रोजगार पर फोकस हो। और भी युवा हैं हमारे साथ। क्या नाम है आपका? दिशा जी, क्या लग रहा है जो नई बजट आने वाला है, नया बजट आने वाला है मोदी थ्री का, उम्मीद क्या है आप?
सर उम्मीद तो ये है कि जैसे सबने कहा कि एक मिडिल क्लास फैमिली को जो है ज़्यादा प्रेफरेंस मिलना चाहिए, क्योंकि लोअर क्लास और हायर क्लास वालों को तो मिल ही जाता है कहीं ना कहीं से, बट मिडिल क्लास वाले ही ज़्यादातर पिसाते हैं इसमें। और सर क्योंकि मैं एक नर्सिंग स्टूडेंट हूँ तो मेरा ये प्लान रहेगा कि अगर मैं आगे जाके जॉब करती हूँ तो उसमें मुझे एक प्रॉपर रिक्रूटमेंट प्लान मिले प्राइवेट सेक्टर से या गवर्नमेंट सेक्टर से, क्योंकि सर ऐसा हो गया है कि जिनके पास पैसा है या जो कर सकते हैं, जो रिच जो उस क्लास में आते हैं, वो लोग क्या है बहुत जल्दी उनको जॉब मिल जाती है, बट मिडिल क्लास वालों को थोड़ा स्ट्रगल करना पड़ता है क्योंकि उनके एक प्रॉपर मार्क्स चाहिए उनको कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में, और इसके अलावा भी बहुत सारे वो स्ट्रैटेजी रहते हैं जिसको पार करना पड़ता है। तो उससे क्या है सर, हमें मिडिल क्लास वालों को बहुत ज़्यादा इसमें झेलना पड़ता है। तो सर अगर आप एक गवर्नमेंट जॉब्स प्राइवेट सेक्टर में, गवर्नमेंट सेक्टर में अगर आप दे रहे हैं जॉब्स, तो उसके लिए भी आप प्रॉपर स्टाफ पैटर्न रखिए जिससे कि हमें सुविधा मिले। और जो मिडिल क्लास वाले जो ट्रीटमेंट के लिए आते हैं सर, जैसे हम अगर ड्यूटी करने जाते हैं हम हॉस्पिटल्स में, तो हम देखते हैं सर प्राइस के वजह से जो बजट इतना बना रहे हैं सर, तो उसके वजह से सरकार क्या करे, थोड़ा कम कर सके कि जैसे बहुत सारे टेस्ट्स होते हैं जो बहुत ज़्यादा महंगे होते हैं और इसकी वजह से क्या है बहुत सारे लोग वो टेस्ट नहीं करा पाते, जिसकी वजह से उनकी जान पे खतरा बनाता है। तो सरकार से यही गुजारिश रहेगी कि जो भी टेस्ट है उनका थोड़ा रेट कम हो, जिससे कि जो आम आदमी है उसको भी सारे प्रेफरेंस मिले, सारे ट्रीटमेंट मिले, और जो भी पैसा बच रहा है उनको वो वेलफेयर में लगाए। बाकी सर महंगाई तो बहुत ज़्यादा बढ़ रही है, तो उसमें भी थोड़ा सा नियंत्रण करें।
कंट्रोल। दिशा जो है बहुत ज़रूरी एक बात कह रही है कि टेस्ट जो होते हैं, खासकर देखा जाता है कि जब अस्पतालों में और खासकर निजी अस्पतालों में कोई मरीज भर्ती हो जाता है तो उसको अगर वो छोटी सी भी बीमारी को लेकर जाता है तो कई सारे टेस्ट करने पड़ते हैं, कई सारे टेस्ट लोगों को करवाने पड़ते हैं और बहुत लंबा चौड़ा बजट जाता है, तो उस पर भी रेट जो है वो कम हो ताकि लोगों को टेस्ट भी करा लें, ज़रूरत पड़े और करा भी पाएँ और इलाज भी हो पाए। और क्या करने की ज़रूरत महसूस हो रही है कि खासकर हेल्थ सेक्टर में आप नर्सिंग स्टूडेंट भी हैं, तो किस तरह की समस्याएं और फेस करती हैं जिसको दूर करना चाहिए गवर्नमेंट एंड पे?
Um, सर जैसे बहुत सारे प्लान्स जैसे आयुष्मान भारत के बारे में आया, वो प्लान जो है थोड़ा और इंक्रीज़ होना चाहिए, और जो सच में जिनको इसकी नीड है उनको ये इस इस जो स्ट्रैटेजी जो निकली है गवर्नमेंट के थ्रू उसका फ़ायदा उन्हें होना चाहिए। क्योंकि ऐसा भी होता है सर कि सरकार जो है मतलब ऐसे पॉलिसीज़ इशू तो करती हैं, बट ये जो है सही लोगों के पास ये चीज़ नहीं पहुंच पाती है। तो ये भी है कि सरकार ये थोड़ा देखे कि जिन किन के पास ये पॉलिसी जा रही है और वो लोग उसका सही से इस्तेमाल कर पा रहे हैं कि नहीं।
बिल्कुल। और क्या सुझाव हो सकते हैं? क्या नाम है आपका?
सर मेरा नाम है चेतना साहू।
चेतना जी, क्या सुझाव है बजट के लिए और उम्मीद क्या है सरकार से आपकी?
सर जैसे मैं नर्सिंग स्टूडेंट हूँ तो मेरी उम्मीद ये है कि जैसे अपन अपना पढ़ाई कंप्लीट करते हैं चार साल की, उसके बाद जब आप इंटर्नशिप पे जाते हैं या फिर ऐसा जॉब ले जाते हैं हॉस्पिटल में, तो हमारा जो सैलरी है वो उतना नहीं रहता जितना होना चाहिए। जैसे कि अभी लेटेस्ट स्टाफ नर्स का प्राइवेट हॉस्पिटल में है तो वो देखा जाए तो मिनिमम सेवन थाउजेंड या टेन थाउजेंड तक है। तो मैं गुजारिश करना चाहूँगी कि हमें हमारी सैलरी इंक्रीज़ करके मिले। हम इतनी पढ़ाई कर रहे, इतनी मेहनत कर रहे, ट्वेंटी फोर आवर ड्यूटी कर रहे हैं, तो उसके हिसाब से हमें हमारी सैलरी भी उतनी मिलनी चाहिए।
हम्म। हम्म।
तो ये मेरा डिमांड है कि हमारी सैलरी बढ़े as a staff nurse in medical field.
हम्म। Salary पर फोकस्ड हो, अच्छी सैलरी मिले। आपका क्या नाम है?
Uh, मेरा नाम संजना सोलोमन है।
संजय जी, आपको क्या उम्मीद है बजट जो आ, आने वाला है, क्या उम्मीद है सरकार से या क्या कुछ सुझाव सरकार के लिए?
Uh, सर मेरी एक्सपेक्टेशंस एज अ यूथ ये है कि uh, सरकार क्या करती है कि हर बार जो डेवलप्ड स्टेट्स है उसी को और ज़्यादा डेवलप किया जाता है, लेकिन what about under developed states या फिर जहाँ पे डेवलपमेंट अभी उतना नहीं हुआ है, जैसे हमारा स्टेट है।
हम्म।
तो सर हमारे स्टेट में सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो एज अ यूथ मुझे फील होती है वो ये है कि एम नहीं है, जैसे माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, टी सी एस ये सब बाहर है, तो पढ़े लिखे लोग यहाँ भी हैं, टैलेंटेड लोग यहाँ भी है, लेकिन टैलेंट हमारा जो है वो बाहर के स्टेट में चले जाता है और फिर वहाँ काम कर रहा है, या तो इससे भी वर्स्ट केस सिनेरियो ये होता है कि वो लोग फॉरेन चले जाते हैं, अपने कंट्री को ही छोड़ के चले जाते हैं, तो uh, कोई मतलब नहीं होता है फिर उस चीज़ का।
हम्म। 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 हम्म।
सो दैट इज़ वाई मेरा सजेशन ये रहेगा कि एम को एस्टेब्लिश किया जाए uh, भारत के सभी स्टेट्स में।
राज्यों मतलब कुल मिला के ऐसा नहीं है कि अगर बड़ी कंपनियां हैं तो वो पुणे, बेंगलोर या बड़े शहरों में ही लगें, छोटे शहरों में, छोटे राज्यों में भी कंपनियों को जाना चाहिए।
जी।
ऐसी पॉलिसी बनानी चाहिए कि आप वहाँ पर जाओ, एक यूनिट तो कम से कम अपना एक ऑफिस वहाँ पे डालो। क्या लग रहा है इस तरह के सुझाव कितने कारगर साबित होंगे?
बिल्कुल कारगर साबित होंगे सर। हम एक छोटे टाउनशिप को बिलोंग करते हैं। भिलाई जैसे शहर में आज की डेट में देखा जाए तो एमएनसीज नहीं है, एमएनसीज नहीं है और सबसे ज़्यादा इंजीनियर्स भी यहीं से निकल रहे हैं क्योंकि स्टील सिटी है ये।
हम्म। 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 हम्म।
तो गवर्नमेंट को इस एरिया पर तो ध्यान देना भी चाहिए। और बाकी चीज़ों में तो मैं यही बोलना चाहूँगी कि ये तीसरा कार्यकाल है मोदी सरकार का। मैं तो इस मामले में बहुत होपफुल हूँ क्योंकि लास्ट के दोनों कार्यकाल से भी मैं सेटिस्फाइड थी।
हम्म। हम्म।
बहुत सारे बजट में बहुत सारे जो एरियाज़ जो कवर करने की कोशिश करते हैं, बहुत सारे बहुत हद तक उन्होंने किया भी है।
हम्म।
और जैसे हमारे बाकी साथियों ने जैसे बताया कि जो पलायन होता है, ब्रेन ड्रेन जो हो रहा है, मोदी सरकार ने एंटरप्रेन्योरशिप और स्टार्टअप्स बहुत सारे शुरू किए, जिससे जो ये इंडिकेट करता है कि आने वाले समय में भी ब्रेन ड्रेन रुकेगा।
हम्म। हम्म।
जो मेरी जो अपील है सरकार से, बजट में एजुकेशन और जो मेडिकल फैसिलिटीज़ है उसको टैक्स फ्री कर देना चाहिए, क्योंकि वही है जो मिडिल क्लास जो है उसी में सफ़र करता है।
हम्म। हम्म।
वो एक चीज़ है जो टैक्स फ्री कर देना चाहिए। और मैं यही बोलूँगी जैसे बूंद बूंद करके घड़ा भरता है, वैसे ही अभी तक बहुत सारी एरियाज़ में बहुत बड़े पैमाने पर काम हुआ है और आने वाले समय में भी बहुत अच्छा काम होगा।
हम्म। हम्म।
ये सरकार बहुत अच्छा काम करेगी।
बिल्कुल। क्या नाम बताया था मैम आप अपना?
मिसेस संयुक्ता पाढ़ी।
संयुक्ता मैम का एक जो सुझाव है कि हेल्थ और एजुकेशन सेक्टर को टैक्स फ्री करें ताकि ये सबसे ज़्यादा ज़रूरी और लोगों को प्रभावित करने वाला सेक्टर है और यहाँ पर ही सबसे ज़्यादा महंगाई एक तरह से देखा जाए तो खासकर प्राइवेट सेक्टर में इतने महंगे स्कूल, कॉलेज और अस्पताल हो गए हैं कि लोग जाने से घबराते हैं, खासकर मध्यम वर्गीय या थोड़ा जो गरीब परिवार से लोग हैं। और भी लोग हैं, उनसे भी बातचीत करते हैं, उनके क्या सुझाव हैं, उनके क्या उम्मीदें हैं, वो भी जानने की कोशिश करते हैं। और भी लोगों की क्या उम्मीदें हैं। क्या नाम है आपका?
सर हर्षिता गजेंद्र।
हर्षिता जी, क्या उम्मीद है नई सरकार जो है तीसरी, मोदी का जो तीसरा कार्यकाल है, पहला बजट आने वाला है, पहले चीज़ों को लेकर लोगों को उत्सुकता भी रहता है कि इस बार क्या नया आएगा, आपको क्या उम्मीद लग रही है और सुझाव क्या है?
सर मेरे हिसाब से एजुकेशन चार्जेस कम करने चाहिए। जैसे जिस प्रकार से अभी एजुकेशन के हिसाब से देखा जाए तो छोटे छोटे बच्चों का अपन बुक्स लेने जाते हैं या फिर नोटबुक खरीदने जाते हैं तो फिर उसमें इतना महंगा रहता है कि आम इंसान मतलब आम आदमी जो है वो एफर्ट नहीं कर पाता। तो उसके हिसाब से एजुकेशन चार्जेस कम करने चाहिए।
खासकर एजुकेशन सेक्टर में महंगाई जो है उस पर कंट्रोल करने के लिए काम करना चाहिए। आपका क्या नाम है?
पायल पति।
आपको क्या लगता है पायल जी?
मुझे लगता है कि जो सेक्टर में हमें काम करने की ज़रूरत है वो एक एजुकेशन है, बट ऑब्वियस उसके बाद हेल्थ केयर सेक्टर है, स्किल डेवलपमेंट है और टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट है, और उसके अलावा जो हम लोग का एग्रीकल्चरल सेक्टर है, ये जो पांच सेक्टर ना सबसे ज़्यादा लाइक फोकस पॉइंट होता है। एजुकेशनल सेक्टर में एक तो एजुकेशनल सेक्टर और हेल्थ केयर सेक्टर ऐसा है ना कि ये बिजनेस नहीं है, ये एक सर्विस है, तो ऑब्वियसली इसमें टैक्स रिडक्शन तो होना ही चाहिए। और आप उसके अलावा एग्रीकल्चरल सेक्टर में वैसे भी टैक्सेस बहुत कम है, लेकिन जो एक एमएसपी का मुद्दा चल रहा है वो सब एक सॉल्व होना चाहिए, क्योंकि उसके उसके वजह से वैसे भी बहुत सारी प्रॉब्लम्स आ चुकी है, तो वो सबको वो सबको गवर्नमेंट को फोकस में लेके चलना चाहिए, क्योंकि हो कुछ नहीं रहा, बस बात कर रहे हैं। और उसके अलावा टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट अब हम लोग कंपेयर करें तो पहले से बहुत ज़्यादा है, लेकिन फिर भी इस सेक्टर में हम लोग को और फोकस करना चाहिए, क्योंकि बहुत पोटेंशियल है इस सेक्टर में हमारे इंडिया में, क्योंकि स्पेशली यूथ पॉपुलेशन बहुत ज़्यादा है, तो उतना ही पोटेंशियल भी है, तो इस सेक्टर में फोकस करना चाहिए। और
ये फोकस में क्या करना चाहिए? मैं बार बार जब सवाल ये पूछ रहा हूँ कि सिर्फ अपन इस पे तो बात कर ले रहे हैं हम लोग, करना क्या चाहिए ये भी थोड़ा सा सुझाव चले जाए कि ये करना सबसे बेस्ट होगा, इस पॉइंट पे बात होनी चाहिए।
मेरे को इस सेक्टर में ना अब हम लोग completely reduction of paper money तो नहीं कर सकते हैं, लेकिन हाँ जो यूपीआई है ना वो एक बहुत लाइक बड़ा स्टेप था और बहुत सक्सेसफुल स्टेप भी था, तो उसी पे और फोकस करो। उसके अलावा जब नोटबंदी हुई थी, कुछ हुआ हो या ना हुआ, एक ये है कि सारे मतलब सारे आम इंसानों के पास एक बैंक अकाउंट आ गया है, तो वो बैंक अकाउंट भी लाइक बहुत सारे लोग ना जैसे नोटबंदी खत्म हुई बैंक अकाउंट भी बंद कर दिए, तो एक ये बैंक अकाउंट जो होता है ना मेरे को लगता है बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, हर इंसान का एक होना चाहिए, तो इसको भी लाइक एक मैंडेटरी करना चाहिए। उसके अलावा टेक्निकल
कैसे मतलब बैंक अकाउंट का क्या फायदा है? एक बड़ी नई चीज़ आप बता रहे हो कि मतलब खासकर तो यूथ की फायदा क्या होगा उसका?
बैंक अकाउंट का फायदा ये होगा कि जो जो लोअर सेक्शंस है ना उनके पास बैंक अकाउंट होते नहीं, उन लोग को अपना मनी हैंडलिंग करना आता नहीं है। भले ही लोअर सेक्शन ना, अब आप बोलोगे एक ठेले वाला कितना कमाता, आप बहुत सारे से पूछते भी होंगे, उन लोग बोलते होंगे हम तो बहुत सारा कुछ कमाते हैं, लेकिन उनके पास रहता क्यों नहीं है? क्योंकि उन लोग को हैंडल करना नहीं आता। क्यों नहीं हैंडल करना आता? क्योंकि उनका एक बैंक अकाउंट नहीं होता या फिर एक परमानेंट डिपॉजिट कोई अमाउंट नहीं होता है। उन लोग आज कमाते हैं आज उड़ा देते हैं। तो वो सब एक लाइक इंस्पेक्ट करता है बैंक अकाउंट, तो इसलिए बैंक अकाउंट होना चाहिए।
सेविंग का सबसे बड़ा तो वो होता है कि सेविंग कर सकते हैं। क्या लगता है आपको ये बैंक अकाउंट वाला सुझाव कैसा है?
जी सुझाव तो अच्छा है।
हम्म।
तो हाँ करना चाहिए।
करना चाहिए इसको। आप कुछ सेव कर पाते हो स्टूडेंट के रहते मतलब जो कुछ पॉकेट मनी मिलती होगी तो उसमें से कुछ सेव कर लेते हो पैसा आप लोग? कर पाते हो?
हाँ बै कर लेते हैं।
चलिए, क्या नाम है?
आ, मेरा नाम ऐश्वर्य वर्मा है सर।
हाँ ऐश्वर्य, क्या उम्मीद है सरकार से आपकी?
आ, सर आ, हम मतलब मोदी सरकार से यही आशा करते हैं सर कि जैसे कि हम युवा वर्ग आते हैं और दरअसल ऐसा देखा जाता है कि अभी दो तक हमको विकसित भारत बनाना है।
हम्म। हम्म।
अब विकसित भारत बनाना है तो इसमें सबसे महत्वपूर्ण योगदान रहता है युवाओं की।
हम्म।
युवाएँ ही आगे चल के भावी भावी युग का निर्माण करते हैं।
हम्म।
तो इसके चलते
मैं बार बार जब इस पे ना बात कई लोग ये चीज़ बोल ही चुके हैं, मैं ना इस पे आना चाह रहा हूँ कि करना क्या चाहिए उनको, मतलब सुझाव के तौर पे कि ये करना बेस्ट होगा युवाओं के लिए।
यस सर। सर जो
युवाओं के लिए समस्या है, ये तो देश भर में बात हो रही है इस पे, कई सारे लोग अभी भी जब हम बात कर रहे थे तो कई सारे लोगों ने ये बात रखी कि युवाओं को खासकर रोजगार की उपलब्धता हो, यहीं पर हो, बाहर ना जाएं, लेकिन उसके लिए करें क्या?
यस सर। सर एक तो स्किल डेवलपमेंट में काम कर सकते हैं हम, पहली बात तो।
हम्म।
और दूसरी बात हम ये बोल सकते हैं कि आधुनिकीकरण, जो यही आधुनिकीकरण के चलते आज क्या है, जो बच्चे अगर गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ाई कर रहे हैं, बट गवर्नमेंट स्कूल और प्राइवेट स्कूल में क्या फ़र्क रह जाता है भाई?
हम्म। हम्म। हम्म।
वहाँ उनको फैसिलिटी कुछ अलग मिल रही है तब वो प्राइवेट सेक्टर में बजा रहे पढ़ाई करने के लिए।
हम्म।
अब अगर उनको गवर्नमेंट सेक्टर में ही अगर वो चीज़ फैसिलिटी अगर मिलती है आधुनिकीकरण के तहत, तो अगर वो जो बच्चा जा रहा है और इसमें दोनों में ये फ़र्क नहीं होना चाहिए ना सर।
हम्म। हम्म।
अगर शिक्षा जब दोनों में समानता है तो दोनों में साथ जब आधुनिकीकरण है तो फिर एक साथ सबको एक शिक्षा मिलना चाहिए।
हम्म। हम्म।
ये है सर।
एक शिक्षा भी मिले और फैसिलिटी भी मिले, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर में काम करे।
हाँ सर।
मैम आपका क्या नाम है?
Yes sir.
मेरा नाम है मंजू कन्नौजिया।
मन- मंजू मैम, क्या लग रहा है, क्या उम्मीद है सरकार से और सुझाव क्या हो सकते हैं बजट को लेकर?
देखो, उम्मीद तो ये है कि हमें है ना एजुकेशन फील्ड में ज़्यादा फैसिलिटीज़ प्रोवाइड करनी चाहिए।
हम्म।
जैसे कि गवर्नमेंट और है ना प्राइवेट स्कूल में देखा है कि टेक्नोलॉजी गवर्नमेंट स्कूल में कम है, यहाँ ज़्यादा है।
हम्म।
तो अगर हम टेक्नोलॉजी फील्ड में आगे जाएंगे तो हो सकता है कि जो फॉरेन कंट्रीज़ जाते हैं जॉब के लिए, तो हमें उनको जॉब भी यहीं प्रोवाइड करना चाहिए, जो कि है ना आगे हमारे देश की है ना प्रगति के लिए भी होगा।
हम्म।
अगर है ना हमारे सीखे हुए बच्चे युवाएं यहीं पर जॉब देखेंगे तो हमारा देश आगे प्रगति कर सकता है।
हम्म।
मैं मैं यही बोलना चाहूँगी, मैं हमेशा थोड़ा पॉजिटिव वे में ही सोचती हूँ इस चीज़ को लेके।
हाँ। हम्म। पॉजिटिव सोचना भी चाहिए, लेकिन जो ने, नेगेटिव है वो भी दिखे तो कम से कम।
जी। देखिए एक्चुअली सबसे बड़ी बात है इस बार डिजिटल अ, अ, मतलब ये बजट पेश करने वाली हैं निर्मला सीतारमण जी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो डिजिटलाइजेशन का ये एक बहुत अच्छा एक जो स्टार्ट उन्होंने जो किया है, जो फर्स्ट टाइम डिजिटल अपना बजट पेश करेंगी, तो वही मैं सुझाव दूंगी कि एजुकेशन सेक्टर में भी हर चीज़ डिजिटलाइज्ड हो जाए, तभी हम हर चीज़ देखिए एआई भी आ गया है अब तो, और स्कूल्स में तक इंट्रोड्यूस कर दिया गया है।
हम्म। हम्म। कैसे मतलब हर चीज़ का कैसे?
और जैसे कि अभी बाकी हमारे साथियों ने, जो युवाओं ने भी दिया है कि टेक्नोलॉजी बेस्ड होना चाहिए, यहीं आप सरकारी स्कूल में जाइए और प्राइवेट स्कूल में जाइए, फीस का अंतर भी है और जो स्टैंडर्ड ऑफ एजुकेशन उसमें भी आपको फ़र्क देखने को मिलेगा। तो ये सब चीज़ें सेंट्रलाइज्ड हो जानी चाहिए। एजुकेशन अगर सेंट्रलाइज्ड हो जाएगा तो मुझे लगता है उसका लेवल फार फार बेटर हो जाएगा। और मैं थोड़ा सा इस चीज़ को देखूँगी, बोल रहे महंगाई बढ़ रही, महंगाई बढ़ रही है, ऑफकोर्स महंगाई बढ़ रही है, लेकिन साथ साथ में इस चीज़ पे भी फोकस करिए ना कि स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी तो बढ़ा है। लास्ट के जो दो बार जो बजट आए हैं, लास्ट के दो बार के जो मोदी सरकार में स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग भी बढ़ा है, तो मैं थोड़ा इस साइड पे सोचती हूँ। हाँ, जहाँ थोड़ी कमी रह गई है तो आगे आने वाले अभी जो मोदी सरकार 3.0 में इस चीज़ पर भी, इन कमियों पर भी ध्यान ज़रूर दिया जाएगा। और मैं उम्मीद करती हूँ कि विकसित भारत 2047 ज़रूर बनकर रहेगा और इसकी नींव यहीं से शुरू होती है।
बिल्कुल, चलिए विकसित भारत बन जाए और खासकर जो समस्याएं हैं लोगों की वो भी दूर हो जाएं, महंगाई जो है उस पर नियंत्रण हो जाए और उसके लिए क्या किया जा सकता है, ऐसे कुछ सुझाव भी हमें मिले, खासकर युवा वर्गों के लिए हेल्थ सेक्टर में और शिक्षा के क्षेत्रों में काम करने की बहुत ज़रूरत महसूस की जा रही है, जैसा कि लोग बता रहे हैं। और इस पर सरकार अगर फोकस हो तो ऐसा मानना है कि जो विकसित भारत का सपना है वो बड़ी आसानी से पूरा हो जाएगा। लेकिन अब सरकार बजट में क्या लेकर आती है, ये सुझाव कितना हद तक इसको माना जाता है, ये देखने वाली बात होगी। रायपुर से नीलेश त्रिपाठी, NDTV.